Lateral entry polytechnic counselling का रिजल्ट आखिर कब आएगा, एडमिशन कब से लेकर के कब तक होगा और फर्स्ट राउंड में आखिर कितने रैंक तक एडमिशन होगा, इसके साथ साथ डॉक्यूमेंट में क्या क्या देना होगा, बायोमेट्रिक फॉर्म क्या है, चेक स्लिप क्या है, एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट कहाँ बनता है, मेडिकल सर्टिफिकेट कहाँ बनता है, आप लोग का क्लास शुरू कब से होगा, सभी टॉपिक के ऊपर वन बाय वन करके डिस्कशन करने वाले हैं। तो आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग D E C E L E यानी bihar polytechnic lateral entry के स्टूडेंट हैं और अपना काउंसलिंग करवा लिए हैं या खुद से अपना काउंसलिंग कर चुके हैं। अब रहा बात कि रिजल्ट कब आएगा, तो चलिए वन बाय वन करके सभी टॉपिक के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं। तो आप लोग भी लेटरल एंट्री के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि एक ही वीडियो के माध्यम से आपके हर एक सवाल का जवाब मिल जाएगा। और आप सभी को मालूम ही होगा कि लेटरल एंट्री से संबंधित जितने सारे अपडेट होते हैं सिर्फ और सिर्फ कहाँ पे मिलते हैं, तो इसी YouTube channel के ऊपर आपको मिलते हैं। तो जो भी लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिएगा और आप लोग हमको शेयर कर देते हैं। आप लोग के लिए हम इतना अच्छा अच्छा वीडियो लाते हैं, फिर भी आप लोग लाइक नहीं करते हैं। लाइक करने में कोई भी पेमेंट आपको नहीं देना होता है, इसीलिए आप लोग इस वीडियो को अभी ही लाइक कर दो, एक कमेंट कर दो और अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर करना। अगर कोई दोस्त भी होगा लेटरल एंट्री का एग्जाम दिया होगा तो उसका भी जो क्वेश्चंस होगा उसका आंसर मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप सभी को बता दें कि काउंसलिंग का रिजल्ट कब आएगा, एडमिशन कब से लेकर के कब तक होगा। तो उसके पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अभी आप लोग के पास दो से तीन दिन का टाइम है, आप लोग अपना समय को बर्बाद ना करें और मैकेनिक्स और ग्राफिक्स का पढ़ाई करते रहे। रहा बात कि मैकेनिक्स और ग्राफिक्स किसको किसको पढ़ना है, तो आप सभी को बता दें जो भी स्टूडेंट इंटर के बाद अपना फॉर्म को फिलअप किए हैं तो आपको मैकेनिक्स और ग्राफिक्स पढ़ना है। जो भी स्टूडेंट I T I के बाद इस फॉर्म को फिलअप किए हैं तो आपको मैकेनिक्स और ग्राफिक्स नहीं पढ़ना है। लेकिन आप लोग खुश नहीं होइए, आप लोग आगे चल कर के S S C J E, R R B J E, ISRO, BARC, D R D O और भी बहुत सारे एग्ज़ाम है। सबका आप लोग एग्ज़ाम देंगे, फॉर्म फिलअप करेंगे, वहाँ पे मैकेनिक्स और ग्राफिक्स से क्वेश्चंस पूछेगा। तो आप लोग I T I से फॉर्म को फिलअप किए हैं, आपको नहीं पढ़ना है, लेकिन फिर भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, आपको ही फ़ायदा करेगा। ठीक है, तो चलिए, बहुत ऐसे स्टूडेंट थे जो लोग बोल रहे थे सर क्लास स्टार्ट हो गया है, हम लोग का क्लास छूट रहा है, तो सर हम लोग पास कैसे करेंगे, क्योंकि हम लोग का जो क्लास है एक मंथ एक मंथ से ही चल रहा है, सर मेरा क्लास छूट गया। तो आप लोग के लिए दो लाइन बोलना चाहेंगे कि दिलों में पासिंग का डर और फिर भी मौज मस्ती करके जी रहे हो तो इंजीनियर हो तुम। कि दिलों में पासिंग का डर और फिर भी मौज मस्ती करके जी रहे हो तो इंजीनियर हो तुम। एग्ज़ाम हॉल में जाओ तुम दोस्त के भरोसे और तुम्हारा दोस्त तुम्हारे भरोसे रहे तो समझ लेना कि इंजीनियर हो तुम। हॉस्टल में रहते हो और मैगी को अपना भगवान मानते हो तो इंजीनियर हो तुम। और सिक्स मंथ का सिलेबस सिक्स दिन में कंप्लीट करते हो तो समझ लेना कि इंजीनियर हो तुम। क्लास स्टार्ट हो गया है उसे कोई बात नहीं है, सेमेस्टर होता है सिक्स मंथ का, लेकिन पास करने के लिए सिक्स दिन ही काफ़ी होता है। और जब हम आप लोग के साथ में हैं तो किस बात का डर। तो चलिए, शायद आप लोग को मेरा दो लाइन जो था अच्छा लगा होगा, कमेंट बॉक्स में एक बार बता दीजिएगा कि कैसा लगा है, ताकि हमको भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा। रहा बात काउंसलिंग हो गया है, उसका रिजल्ट कब आएगा, तो आप सभी को बता दे उसका रिजल्ट दस अगस्त को आ रहा है। कब? दस अगस्त को। हम वीडियो अपलोड किए हुए थे मैट्रिक लेवल पॉलिटेक्निक का, और उस पर मैट्रिक लेवल से ज़्यादा जो भी लोग लेटरल एंट्री के स्टूडेंट थे वे लोग कंफ्यूज थे और लगातार मेरे पास फ़ोन कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे कि सर मेरा चेक कर दीजिए ना, मेरा चेक नहीं हो रहा है। और सबसे ज़्यादा तो मेरे पास कॉल की थी लड़की लोग। आप लोग को बता दें अभी आप लोग का रिजल्ट नहीं आया है, आप लोग थोड़ा सा अपना भी दिमाग लगाइए। पहले रिजल्ट आया है मैट्रिक लेवल का, इसके बाद आएगा इंटर लेवल का। कब आएगा? तो दस अगस्त को होगा। एडमिशन कब से लेकर के कब तक होगा? तो एडमिशन होगा ग्यारह, बारह, तेरह, ग्यारह अगस्त, बारह अगस्त और तेरह अगस्त। मैट्रिक वाले स्टूडेंट क्या गलती किए हैं आपको बता देते हैं, आप लोग उस गलती को नहीं कीजिएगा।
जब आपका रिजल्ट आता है ना तो वहाँ पे दो ऑप्शन रहता है। अगर आपको पॉलिटेक्निक कॉलेज पसंद है तो आप लोग फ्रीज कीजिए। फ्रीज का मतलब होता है जमना, यानी आपको वहाँ पे जम जाना है, वहाँ पे आपको एडमिशन ले लेना है। कॉलेज पसंद नहीं है, ब्रांच पसंद नहीं है तो आपको फ्रीज नहीं करना है, अपग्रेड कर देना है। अपग्रेड अपग्रेड आप लोग करेंगे तो आपका जो ब्रांच है, पॉलिटेक्निक है, दोनों के दोनों चेंज हो जाएगा। तो आप लोग अभी से ही इस बात को कान खोल करके सुन लो, अगर कॉलेज पसंद आएगा तभी फ्रीज करना, पसंद नहीं आएगा तो उसको अपग्रेड कर देना। एक और बात है, अपग्रेड करोगे फिर भी जाना होगा कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। ये नहीं सोचना कि अपग्रेड कर दिए हैं तो पॉलिटेक्निक कॉलेज में नहीं जाएंगे, नहीं जाओगे तो सेकेंड राउंड में नाम नहीं आएगा। तो इंतज़ार कर लो और बस दो दिन का समय बचा हुआ है। समझ पा रहे हैं बहुत जल्दबाजी है पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने का। दो दिन मौका है, थोड़ा सा मौज मस्ती कर लो, इसके साथ साथ मैकेनिक्स भी थोड़ा सा पढ़ लो, क्योंकि जब एडमिशन हो जाएगा ना इतना ज़्यादा प्रेशर आएगा सर पे, क्योंकि सीधे जा रहे हो सीनियर बन के थर्ड सेमेस्टर सेकेंड ईयर में, बेसिक कुछ नहीं पढ़ना होगा, सीधे के सीधे मिलेगा ब्रांच पेपर। ब्रांच पेपर थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, लेकिन डिफिकल्ट नहीं होगा क्योंकि हम आपके साथ में हैं। जहाँ भी समझ में कुछ नहीं आए मैसेज कीजिएगा आप लोग, आपके सवाल का जवाब बिल्कुल देंगे और हमेशा से देते आ रहे हैं दो हज़ार सत्रह से ही। ये मेरा आठवां साल है। रहा बात कि सर्टिफिकेट क्या क्या लगेगा, मेडिकल क्या होता है, गैपिंग क्या होता है, बायोमेट्रिक फॉर्म क्या होता है, एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट क्या होता है। अगर आप लोग सर्टिफिकेट के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, स्पेशली वीडियो बना देंगे सर्टिफिकेट के ऊपर कि एडमिशन में डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा। इसके साथ साथ आप सभी को भी बताएंगे कि अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपका एडमिशन कैसे होगा। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि स्पेशली डॉक्यूमेंट के ऊपर वीडियो बनाएं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट बिल्कुल कीजिएगा कि सर डॉक्यूमेंट के ऊपर एक वीडियो को बना दीजिए। रहा बात क्लास कब से स्टार्ट होगा, तो आप लोग का एडमिशन होगा ग्यारह, बारह, तेरह, ग्यारह अगस्त, बारह अगस्त, तेरह अगस्त। और आप लोग का जो क्लासेस है वो पंद्रह अगस्त के बाद से ही शुरू हो जाएगा। लेकिन आप सभी को बता दें, आप लोग रक्षाबंधन के बाद से ही आइएगा अपना क्लास करने के लिए, थोड़ा सा और भी इंजॉय कर लीजिएगा।
कब से? रक्षाबंधन के बाद से ही आप लोग आइएगा अपने अपने पॉलिटेक्निक में पढ़ाई करने के लिए। तो उम्मीद है आप लोग का जो क्वेश्चन था, सर बहुत जल्दबाजी है, बता दीजिए ना कब रिजल्ट आएगा काउंसलिंग का। इतना ज़्यादा मेरे पास फ़ोन आ रहा था, कॉल आ रहा था, मैसेज आ रहा था। और आप सभी को एक बात बता दें, आप लोग हमारे संपर्क में हैं ना तो आप लोग को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। जो स्टूडेंट संपर्क में नहीं है, जो हमको नहीं जानते हैं, उनसे जा कर के एक बार पूछना। अभी तक हमारे पास तेईस कॉल आ चुके हैं, तेईस कॉल। सर मेरा काउंसलिंग छूट गया, हम आपका वीडियो नहीं देखते थे। इसीलिए जो भी वीडियो बनाए हम लेटरल एंट्री का, समय निकाल करके उसको देख लेना, बहुत फ़ायदा मिलेगा। वो लोग नहीं देखे होंगे, उनको उनके दिल पर क्या बीत रहा होगा वही लोग जान रहे होंगे, क्योंकि काउंसलिंग सिर्फ एक बार होता है, इसका रिजल्ट दो बार आता है। काउंसलिंग छूट गया, एक साल बर्बाद हो गया। ये नहीं है कि अगले साल भी अगले साल भी एग्ज़ाम निकल जाएगा, ऐसा नहीं है। इसीलिए जो भी वीडियो बनाते हैं उसको फुल वॉच करो, जो भी कंफ्यूजन हो कमेंट कर दो। अपना व्हाट्सअप नंबर भी दिए थे, वहाँ पर मैसेज भी कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.